हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका नए लेसन में। तो सेवनटीन ऑफ april के current affair डिस्कस करेंगे हम। ओके, हाँ, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम की लिंक मिलेगी। आ, मान साहब नाम से चैनल है, आप उस चैनल को ज्वाइन किए कर लें। जो भी current affair की पीडीएफ होगी जो दूसरे लेक्चर्स में डालूँगा वो पीडीएफ मैं वहीं पे शेयर कर दूँगा, ठीक है। और अगर आपको कोई दूसरे टॉपिक पे भी लेसन चाहिए तो please mention and comment, I will try to make a lesson on that topic. Okay, so शुरू करते हैं। पहली न्यूज़ है, India will attend BRICS meeting through video link by the end of this month on the corona virus issue. तो ये देखो क्या होगा कि इंडिया जो है अभी, अभी आपने देखा होगा जी ट्वेंटी की मीटिंग भी हुई थी थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंस। तो ब्रिक्स की भी एक मीटिंग होगी ब्रिक्स नेशन की, तो वो किस लिए होगी कि how to tackle this corona issue. तो ये जो कोरोना वायरस अभी चल रहा है उसको इशू कैसे टैकल करना है, तो वो ब्रिक्स जो कंट्रीज़ हैं वो डिसाइड करेंगे, ठीक। अब ब्रिक्स क्यों देख लेते हैं। तो ब्रिक्स में क्या है, पहला सबमिट ब्रिक्स का रशिया में हेल्ड हुआ था 2009 में, ठीक। 2009 में पहला सबमिट इसका हेल्ड हुआ था। उसके बाद 2010 में साउथ अफ्रीका भी इसका मेंबर बन गया था। ब्रिक्स 41% जो है वर्ल्ड पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है। ये मेंस में आप लिख सकते हो ये पॉइंट कि कहीं भी, ओके। वो ब्रिक्स का देखो एज सच ब्रिक्स का कोई हेडक्वार्टर नहीं है। अगर आप देखोगे तो ब्रिक्स का कोई हेडक्वार्टर नहीं है। Brazil, Russia, India, China, Sri Lanka. जो ब्रिक्स का जो बैंक है जिसको हम एनडीबी भी बोलते हैं, नेशनल न्यू डेवलपमेंट बैंक, उसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है, ठीक। देखो अगर आपसे कोई पूछेगा कि आपको ब्रिक्स का जो है बताना है कि ब्रिक्स के सबमिट कहाँ हुआ, तो आप ध्यान रखना 2009 में मैंने आपको बताया रशिया में, तो आप इसको इस तरह से घुमा दो, 2010 का ब्राज़ील में, ठीक है, फिर 2011 का चाइना में, 2012 का इंडिया में, फिर 2013 का साउथ अफ्रीका में, फिर 2014, 2015, 16, 17, 18। आप इसको इस तरह से ध्यान रख लो, ये बी आर आई सी और एस, ठीक है। तो ये 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, फिर 2014, फिर, फिर बी आर आई सी एस चलेगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, 9, 10, 11, 12, 13, देन 2014, 15, 16, 17, 18 और ये 19 का जो हुआ था अभी ब्राज़ील में। 2020 का जो है शेड्यूल्ड है वो रशिया में होने के लिए शेड्यूल्ड है, ठीक है। अब देखते हैं होगा या नहीं, ओके। तो इस तरह से आप ध्यान रख सकते हो। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी डीएनए बेस्ड रिवर्स आर टी है ये, रिवर्स ट्रांस। देखो ये न्यूज़ क्या है आपकी कि एक जो चाइना में एक किट है, जो चाइना में टेस्ट होते हैं वो एंटीबॉडी टेस्ट होते हैं कोरोना के लिए। तो वहाँ पे उन्होंने क्या करा कि ये जो किट है वो इंडिया में भी आई। तो इंडिया ने क्या बोला कि हम जो टेस्ट करते हैं, तो हम जो टेस्ट करते हैं वो हम ये जो एंटीबॉडी टेस्ट होगा, पहले तो आप ये देखो वायरस होता है, वायरस जब किसी बॉडी में इन्फेक्ट करता है तो एंटीबॉडी बनते हैं, ठीक है, उसको मारने के लिए। तो हम जो टे, टेस्ट होते हैं वो टेस्ट किए जाते हैं बॉडी के लिक्विड में कि एंटीबॉडी है या नहीं। तो एंटीबॉडी जो होता है वो सात दिन के बाद डेवलप होता है। तो भारत सरकार ने क्या बोला कि ये जो एंटीबॉडी का जो टेस्ट है वो हम सिर्फ सर्वेलेंस पर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे, वो ठीक है, सर्वेलेंस पर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे, as a main test use नहीं करेंगे। हमारे यहाँ जो मेन टेस्ट हो रहा है कोरोना का वो किस बेसिस पे हो रहा है, वो हो रहा है real time reverse transcript reverse transcriptase polymerase chain reaction के बेसिस पे। जो हमारा आपको ध्यान रखना है R T P C R technology है, reverse real time reverse transcriptase polymerase chain reaction के बेसिस पे जो है कोविड नाइन्टीन का टेस्ट हो रहा है। तो भारत सरकार ने ये बोला है कि ये जो टेस्ट है वो कोविड नाइन्टीन का जो हम क्या कैसे टेस्ट होता है कि जो हमारा जो मुंह होता है, ठीक है, उस मुंह में से पूरा लिक्विड निकाला जाता है, उसको स्वैब किया जाता है मुंह में से, उस लिक्विड में जो है सलाइवा में वो टेस्ट होता है। फिर अगर वो टेस्ट नेगेटिव आता है फिर सात दिन बाद एंटीबॉडी टेस्ट किया जाएगा। एंटीबॉडी टेस्ट एक मेन टेस्ट नहीं होगा, ठीक। तो ये हो गया। कोरोना वायरस का थोड़ा देखते हैं। कोरोना वायरस एक सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस है। आरएनए और डीएनए जो होते हैं आपके जेनेटिक मटेरियल होते हैं, रिऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड और डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो कोविड नाइन्टीन है वो सिंगल स्ट्रैंड है, मतलब डीएनए ऐसे दो स्ट्रैंड होती हैं डीएनए की, तो आरएनए में क्या होता है एक ही स्ट्रैंड होती है। तो जो कोविड नाइन्टीन है वो सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस है, ठीक है। अब ये ट्रांसक्रिप्टेस एक रिएक्शन होती है, आप सिर्फ ध्यान रख लो, वहाँ पे डीएनए आरएनए में कन्वर्ट होता है। अब ये होता क्या है मैं मोटा मोटा एक बता देता हूँ, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। वायरस कभी भी खुद से डिवाइड नहीं हो सकता, वायरस को हमेशा एक सेल चाहिए होता है डिवाइड होने के लिए। तो वायरस क्या होता है, किसी भी ह्यूमन की बॉडी में आता है तो वो सेल में जाता है, सेल में जाके क्या होता है कि वो फिर जो बॉडी के डीएनए का इस्तेमाल करके फिर वो डिवाइड होता है और वो खुद आरएनए बनता है, क्योंकि वायरस तो क्या है आरएनए है, तो वो खुद फिर क्या होता है आरएनए बनता जाता है। तो ये हमको ध्यान रखना है। ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, डीएनए से आरएनए को बनने को हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। बस आपको इसमें ध्यान के रखने वाली चीज़ें हैं कि जो कोविड नाइन्टीन का टेस्ट होता है वो किसके बेसिस पे होता है, reverse transcriptase polymerase chain reaction के बेसिस पे होता है। कोविड नाइन्टीन एक सिंगल स्ट्रैंड आरएनए वायरस है, आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। ओके, अगली न्यूज़ क्या है, देखो ये न्यूज़ क्या है आपकी कि जो विश्वनाथ आनंद हैं उनको डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया का एम्बेसडर बनाया गया है, ठीक। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ क्या है आपका? वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, ठीक है। एक इंटरनेशनल एनजीओ है, 1961 में बना था। इसका हेडक्वार्टर है स्विट्ज़रलैंड ग्लैंड में, स्विट्ज़रलैंड जिनेवा में नहीं है, ग्लैंड स्विट्ज़रलैंड में है, ठीक है। जिनेवा भी स्विट्ज़रलैंड में है, पर डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का हेडक्वार्टर ग्लैंड में है, जिनेवा में नहीं है, ठीक। किस प्रोग्राम के लिए बनाया है? इन्वायरमेंटल एजुकेशन प्रोग्राम के लिए उनको एम्बेसडर बनाया है। इस प्रोग्राम का मकसद क्या होता है कि जो ऐसे इंडिविजुअल्स को बनाएँ जो कि इन्वायरमेंट के प्रति कॉन्शियस हों, ठीक है, जागरूक हों। जैसे अभी आपने एक स्वीडन की एक बच्ची है ग्रेटा थनबर्ग, वो एक उनको हम बोल सकते हैं उसको कि वो इन्वायरमेंटली कॉन्शियस है। तो ऐसे इंडिविजुअल, ऐसे यूथ बनाना ई ई पी का एम है, ठीक। तो ये ध्यान रखना है। विश्वनाथ आनंद के बारे में देखते हैं कुछ। चेस प्लेयर है, सबको पता है, पहले ग्रैंड मास्टर इंडिया के। इन्होंने एक फाइट चैंपियनशिप होती है, आपको ये भी ध्यान रखना है, फाइट चैंपियनशिप किससे रिलेटेड है? फाइट चैंपियनशिप चेस से रिलेटेड है, ठीक है। तो फाइट चैंपियनशिप है और इन्होंने कंटिन्यूसली 2000, 2001 और 2002 में जीती थी। पहले एशियन थे जिन्होंने ये किया था तीन बार कंटिन्यूसली जीतने का। एक और इम्पोर्टेंट बात जो MPPSC में क्वेश्चन भी आया था, पहला राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड किसको मिला था? तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड 91-92 में सर विश्वनाथ आनंद को ही मिला था। और ये जो राजीव गांधी खेल रत्न होता है ये, ये सबसे बड़ा पुरस्कार होता है इंडिया में स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स के फील्ड में, ठीक है। अगली न्यूज़ है world haemophilia, this is haemophilia not haemophilia. तो जो हीमोफीलिया डे है 17 अप्रैल को मनाया जाता है। इस बार किसकी थीम है? गेट प्लस इन्वॉल्व, मतलब हमको अवेयरनेस क्रिएट करनी है। बेसिकली इसका मतलब यही है कि हमको अवेयरनेस क्रिएट करनी है हेमोफीलिया के बारे में। तो हेमोफीलिया क्या होता है? एक ब्लीडिंग डिसऑर्डर होता है और ये जेनेटिक होता है, ठीक है। जेनेटिक मतलब अगर पेरेंट्स में से किसी को होता है तो वो बच्चे को भी हो जाता है, तो ये जेनेटिक है। इसमें खून नहीं रुकता, इसमें ऐसा होता है कि हाँ कुछ कुछ दिन में खून की बॉटल चढ़ानी पड़ती है, ठीक है, क्लॉट नहीं होता ब्लड। थैलेसीमिया भी इससे रिलेटेड ही है। थैलेसीमिया में नया खून बनता नहीं है तो वहाँ बॉटल चढ़ानी पड़ती है। हेमोफीलिया में ऐसा होता है कि ब्लड क्लॉट नहीं होता, ठीक है। ब्लड हमारा जब खून निकलता है तो थोड़ी देर बाद वो फाइबर बन जाती है ऊपर, तो फाइब्रस बनने के कारण क्या होता है, खून बहना बंद हो जाता है। हीमोफीलिया में खून बहना बंद नहीं होता। विटामिन के जो है आपका वो ब्लड क्लॉटिंग से रिलेटेड है, ध्यान रखना, ठीक। अच्छा, एक ये फ्रैंक शेनाबल थे, इनको हीमोफीलिया था, तो इन्होंने एक वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया बनाया था, ठीक। और इनका बर्थडे होता है 17 अप्रैल को, इसलिए जो है वर्ल्ड हीमोफीलिया डे मनाया जाता है।
आरबीआई ने कुछ अनाउंसमेंट्स करी हैं अभी कोरोना जो चल रहा है उस, उसको ध्यान में रखते हुए। तो आरबीआई ने क्या करा है, रेपो रेट कम कर दिया है। पहले सवा पाँच परसेंट था, five point one five, four point four percent कर दिया है। रेपो रेट क्या होता है, वो रेट होता है, वो इंटरेस्ट रेट होता है जिसपे जिसपे जो बैंक होते हैं वो, जो आरबीआई होता है वो बैंक्स को लोन देता है, ठीक। रिवर्स रेपो रेट 3.75% कर दिया है। रिवर्स रेपो रेट वो होता है जो, जो बैंक्स आरबीआई को लोन देते हैं। रेट तो ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है आपको, पर आपको ये पता होना चाहिए कि रेपो रेट क्या होता है और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है। पचास हज़ार करोड़ एल टी आर ओ को दिए हैं, तो अब ये एल टी आर ओ क्या होता है, देखो ये क्या होता है कि जो आरबीआई होता है वो एक लॉन्ग टर्म में एक से लेके तीन साल का जो टाइम पीरियड होता है उसमें वो बैंक्स को लोन देता है। तो उससे क्या होगा कि जो बैंक होगा वो उसको नुकसान नहीं होगा, और जो बैंक्स जो हैं वो आगे जो, जो पॉपुलेशन है, जनसंख्या को जो लोन देगी, ठीक है, कस्टमर को जो लोन देगी वो भी वो कम रेट में दे सकती है। नहीं तो क्या होता है कि यहाँ तो रेपो रेट कम कर देता है आरबीआई, लेकिन जो बैंक्स होते हैं वो आगे कस्टमर को रेपो रेट कम नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि आरबीआई ने तो, तो आरबीआई जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो तो थोड़े थोड़े दिन में, हर छः महीने में चेंज हो जाती है। तो चेंज हो जाती है तो बैंक्स को लगता है कि अभी हम, अभी इन्होंने कम किया है, बाद में कम नहीं करेंगे तो हमारा नुकसान होगा। तो अब आरबीआई ने क्या किया कि लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन, मतलब एक, एक ही स्पेसिफिक कम रेपो रेट पे तीन साल तक बैंक को लोन देगी। तो लोन देगी तो उससे क्या होगा कि जो बैंक्स, बैंक्स आगे जो फ़ायदा है वो कस्टमर को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद एक ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, लिक्विडिटी कवरेज रेशियो जो है वो उन्होंने सौ परसेंट था उसको अब अस्सी परसेंट कर दिया। अभी लिक्विडिटी कवरेज रेशियो क्या होता है, सिंपल समझो, एक बैंक है उसमें बहुत सारे लोग पैसे जमा करवाने तो आते ही हैं। अब क्या होगा कि अगर मान के चलो एक महीने में एक तीस, तीस दिन की एवरेज ले ली कि इस बैंक से तीस दिन में पचास रुपये निकलते हैं, मतलब कुछ लोग जो हैं वो पैसे विड्रॉल करने आते हैं तो ये एवरेज है पचास रुपये निकल जाते हैं, ठीक, पचास रुपये निकल जाते हैं, ओके। तो अब लिक्विडिटी कवरेज रेशियो में क्या होता है कि जितने आपके तीस दिन में एवरेज जो पैसे आप कैश आउटफ्लो होता है, ठीक है, वो उसका कितना परसेंट आपको हाई, हाई लिक्विड एसेट में रखना है बैंक में। हाई लिक्विड एसेट क्या होते हैं, जिनकी वैल्यू नहीं गिरती, जैसे गोल्ड हो गया, उसका एकदम से वैल्यू नहीं गिरती, ठीक है। जैसे आपका हार्ड कैश हो गया, कैश दो हज़ार का नोट है तो ऐसा थोड़ी होगा थोड़े दिन रख लिया, दो हज़ार का नोट पंद्रह सौ में तो जाएगा नहीं ना, तो वो हाईली लिक्विड एसेट वही होते हैं जिनकी वैल्यू नहीं गिरती, ठीक है। जैसे मकान है वो तो लिक्विड थोड़ी है, वो उसकी वैल्यू गिर भी सकती है। तो अब high liquid coverage, liquidity coverage ratio का मतलब क्या है कि अगर आपका कैश आउटफ्लो तीस दिन में पचास रुपये है तो आपको अगर हंड्रेड परसेंट है तो पचास रुपये आपको हार्ड हाईली लिक्विड एसेट रखना पड़ेगा। तो अब अस्सी परसेंट कर दिया, इसका मतलब क्या है कि अगर आपका मान के चलो साठ रुपये कैश आउटफ्लो है तो आपको कितना रखना है बैंक में, सिर्फ आपको अड़तालीस रुपये हाईली लिक्विड एसेट में रखना है, ठीक। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब उसके बाद इन्होंने क्या है, पचास हज़ार करोड़ का जो स्पेशल फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया है सिडबी, नेशनल हाउसिंग बैंक और नाबार्ड को, ठीक है। ये एल टी आर ओ जो है ना, यही है ये, ठीक है। पहले जो एक बार एल टी आर ओ हुआ था वो पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लिए हुआ था। अभी जो लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन है वो मेनली किसके लिए है, सिडबी, एन एच बी, नाबार्ड, इनके लिए है। तो देखो ये सिडबी और इनकी कुछ इन्फॉर्मेशन है। सिडबी उन्नीस सौ नब्बे में बना था, लखनऊ में इसका हेडक्वार्टर है। नेशनल हाउसिंग बैंक अट्ठासी में बना था, दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। नाबार्ड 1982 में बना था, इसका हेडक्वार्टर बॉम्बे में है, ठीक। SIDBI Lucknow, national housing bank new Delhi, NABARD Mumbai, okay. चलो अगला देखते हैं। I am sorry, अगली न्यूज़ है एशियन, जो आपका Asian infra invest Asian infrastructure investment bank है वो 500 मिलियन यूएस डॉलर के जो प्रोजेक्ट्स हैं इंडिया में नेशनल हेल्थ केयर सिस्टम्स में, तो उनको वो फाइनेंस करेगा, ठीक है। आप मतलब जो भारत में जो हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए A I I B Asian investment infrastructure bank जो है वो 500 मिलियन यूएस डॉलर देगा। ए डबल आई बी में एक प्रोग्राम होता है क्राइसिस रिकवरी फैसिलिटी, तो उसके अंडर भारत को ये लोन मिलेगा, ठीक। पहले ए डी बी भी दे चुका है, एशियन डेवलपमेंट बैंक हमको two two point two billion US dollar. A D B nineteen sixty six में बना था, इसका हेडक्वार्टर है फिलीपींस मनीला में। और A double I B Asian investment infrastructure bank 2016 में बना था, इसका हेडक्वार्टर बीजिंग चाइना में है। देखो आपने I am F और वर्ल्ड बैंक का पता होगा आपको, दोनों के हेडक्वार्टर वॉशिंगटन में है। चाइना भी इसी लाइन पे चल रहा है। जो ब्रिक्स का बैंक है उसका हेडक्वार्टर शंघाई में है, और ये जो आपका एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बीजिंग चाइना में। मतलब दोनों के हेडक्वार्टर बड़े-बड़े जो बैंक है उनके हेडक्वार्टर कहाँ है, चाइना में है, ठीक। अगला न्यूज़ आइटम है कि आरबीआई ने एक सर्वे जो है वो लॉन्च किया जिसको हम बोलते हैं ओबिकस। तो ये ध्यान रखना, यूपीएससी में किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि ओबिकस सर्वे कौन लॉन्च करता है, तो वो reserve bank of India launch करता है। क्या है ओबिकस का full form? Order book inventories and capacity utilization service में होता क्या है कि जो आपकी कंपनीज होती हैं, जैसे 2500 कंपनी है मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, उनका ये सर्वे होता है। तो इससे हमको पता लग जाता है कि भारत में डिमांड कितनी है, कितना प्रोडक्शन हो रहा है, वो डिमांड पता लग जाता है कितना है। वो होता क्या है इसमें देखो, ये डन फोर टाइम्स डे लिखा है, डन फोर टाइम्स ईयर आएगा, I am sorry, ठीक है। तो इस बार जनवरी मार्च क्वार्टर के लिए हुआ, जनवरी फरवरी मार्च, फिर अप्रैल मई जून, जुलाई अगस्त सितंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, तो चार बार हो गया, ठीक है। तो इस सर्वे में अभी क्या पता लगा कि जो कैपेसिटी यूटिलाइजेशन है वो कम हो गई। पहले कितनी थी 69.1, अब कितनी हो गई 68.6। कैपेसिटी यूटिलाइजेशन क्या होता है कि मान के चलो कि एक इंडस्ट्री की कैपेसिटी है कि वो 100 यूनिट बना ले, 100 सपोज ब्रेड की इंडस्ट्री है कि 100 ब्रेड के यूनिट बना ले, लेकिन वो कितने बना रही है, 80 ही बना रही है, ठीक है। तो उसकी कैपेसिटी यूटिलाइजेशन कितनी हो गई, 80% हो गई, ठीक। तो इसको हम बोलते हैं कैपेसिटी यूटिलाइजेशन। अगर वो 100% होती है तो 100 मतलब बना सकती है और 100 बना भी रही है। कैपेसिटी यूटिलाइजेशन के कम होने के बहुत रीज़न हो सकते हैं, डिमांड कम है या कुछ दूसरे दूसरे रीज़न, ठीक है। 2500 दोनों पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों होते हैं, स्टेटमेंट ध्यान रखना। कई बार लिखा हुआ आता है कि ओबिकस में सिर्फ प्राइवेट कंपनी होती है, तो सिर्फ प्राइवेट नहीं होती, पब्लिक भी होती है और प्राइवेट दोनों होती हैं, ठीक है। अगली न्यूज़ देखते हैं। देखो इसमें लिखा है कि जो ये आपका Indian Indian Council of Agriculture Research है, उसने एक पूसा डी कम डीकंटामिनेशन टनल बनाई है। इसमें क्या होगा कि जैसे एक हमने कल पढ़ा था कोसेक, तो कोसेक में क्या था कि जिसको कोई भी इन्फेक्टेड पर्सन या कोई भी सस्पेक्टेड है कोरोना का, उसको उसका टेस्ट करवाना है, तो वो आएगा और वहाँ पे कोई किसी डॉक्टर को उसका सैंपल लेने के लिए या किसी हेल्थ वर्कर को उसके पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डीआरडीओ ने बनाया था, हमने कल देखा था। इसमें क्या होगा कि एक टनल जैसा है, इसमें क्या होगा कि आप अंदर गए, आपने जैसे ही पैर रखा तो वहाँ पे क्या होगा कि आपके जो वाटर डिस्पेंसर और सोप का शावर शुरू होने लग जाएंगे और जिससे कि आप सैनिटाइज हो जाओगे, ठीक है। बस इसके बाद क्या होगा कि इसमें जो मेनली होता है वो आपको ध्यान रखना है कौन सा केमिकल होता है, क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट होते हैं। ये क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट क्या होते हैं देख लो आप, जैसे नाइट्रोजन है, ठीक है, तो ये एन एच थ्री होता है एमोनिया। अगर इसमें एक हाइड्रोजन आप और लगा दोगे तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये क्वाटरनरी मतलब नाइट्रोजन के साथ चार ग्रुप लग गए, तो ये क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो ये इसको हम बोलते हैं क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट्स, ठीक है। तो ये है आई सी आर 1929 में बना था, इंडिपेंडेंस से भी पहले बन गया था, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ठीक है। तो ये हो गया current affair. पीडीएफ आपको चाहिए इसकी तो आप टेलीग्राम की लिंक में मेंशन करूँगा, वो आप चैनल ज्वाइन कर लो, मान साहब के नाम से चैनल है, तो वहीं वहाँ पे मैंने पीडीएफ शेयर की हुई है, ठीक है। फ्रेंड्स आपको अगर ये लेसन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको शेयर कर दें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much.